अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel. आज हम आपके साथ मटन की बहुत ही मज़ेदार नई रेसिपी mutton jingalala शेयर करेंगे, जो कि बहुत ही मज़ेदार होता है। तो आइए देख लेते हैं कि इसे हम कैसे बनाते हैं।
तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर ली गई प्याज, 100 ग्राम प्याज जिसे छल्ले में काटा गया है। तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया, उसके बाद प्याज डाली। प्याज को गोल्डन डार्क करना है, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। तो जब प्याज गोल्डन डार्क फ्राई हो जाएगी उसके बाद इसके अंदर मटन ऐड किया जाएगा। हमने यहाँ पर डेढ़ किलो मटन लिया है, इसके हिसाब से हम आपको रेशियो बताएंगे रेसिपी का। और मटन के पीसेस यहाँ पर आप चाप वाले लीजिएगा, साथ में हड्डी वाले गोश्त का अच्छा टेस्ट आता है। और इनके पीसेस का साइज़ जो है थोड़ा बड़ा आपको रखना है। तो अभी यहाँ पर आप गोश्त को फ्राई करेंगे प्याज के साथ चार से पाँच मिनट, जिससे कि गोश्त का अपना जो स्मेल होती है वो निकल जाती है, उसका अपना पानी भी ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद आप इसके अंदर कच्ची प्याज का पेस्ट ऐड करेंगे। यहाँ पर आधा किलो कच्ची प्याज का पेस्ट ऐड किया जा रहा है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर मिलती है आपको बावर्ची के थ्रू ओरिजिनल रेसिपीज़, जिससे कि आप देख करके घर में आसानी से बावर्ची वाला टेस्ट पा सकते हैं। कच्ची प्याज के बाद इसके अंदर जा रहा है टमाटर का पेस्ट, जिसमें दो सौ ग्राम टमाटर का पेस्ट जाएगा।
और अब इसके बाद इसके अंदर जाएगा चार चम्मच भर के लहसुन अदरक का पेस्ट, जिसमें लहसुन अदरक दोनों बराबर रहेंगे।
अब कुछ साबुत खड़े मसाले, जिसमें बड़ी इलायची पाँच से छः, साथ में एक चम्मच साबुत काले मिर्च और जाएगा इसके अंदर दो चम्मच साबुत खड़ा धनिया। पिसी हुई लाल मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से आप इसमें ऐड कर सकते हैं। ये रेसिपी थोड़ी ज़्यादा मिर्चों के साथ बनती है, जिससे इसका अच्छा टेस्ट आता है। इसके बाद इसमें गया है नमक, जो कि डेढ़ चम्मच लेंगे। थोड़ी सी यहाँ पर दालचीनी के टुकड़े, दो से तीन टुकड़े आपको दालचीनी के इसके अंदर डाल देने। और अब रेसिपी को अच्छा सा लुक देने के लिए इसके अंदर जा रहा है कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, जो कि एक चम्मच जाएगा। बस अब इसके बाद इसमें और कुछ नहीं ऐड करेंगे, सिंपली थोड़ा सा पानी डालेंगे, इतना ही कि गोश्त अच्छी तरह से गल जाए। बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो यहाँ पर एक गिलास पानी डाल दिया गया है, थोड़ा सा मिक्स करेंगे। अब बस इसे कवर कर लेंगे। कवर करके गोश्त को 80% तक गला लेंगे सबसे पहले, बाकी 20% बाद में जब और चीज़ें डाली जाएंगी तो उसके साथ गोश्त गल जाता है। तो इधर देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर गोश्त 80% तक हो गया जैसे कि हमें चाहिए था। तो जब आपका गोश्त 80% हो जाए उसके बाद आप इसके अंदर पिसी हुई धनिया का पाउडर ऐड करेंगे, जो कि आपको चार चम्मच भर के लेना है। बावर्ची लोग बाद में पिसी धनिया का पाउडर डालते हैं जबकि गोश्त गल जाता है, क्योंकि अगर आप पहले डाल देते हैं तो फिर गोश्त में सॉफ्टनेस नहीं रह जाती, हार्ड हो जाता है। तो जब पिसी हुई धनिया के साथ गोश्त थोड़ा सा भुन जाए और तब आपको इसके बाद इसमें डाल देना है दही। दही इसके अंदर एक कप भर के जाएगा, जमा गाढ़ा दही इस्तेमाल करना है, खट्टा दही बिल्कुल भी मत लीजिएगा। दही को लास्ट में डालेंगे जबकि गोश्त आपका 80% हो जाएगा उसके बाद, जिससे कि रेसिपी का टेस्ट बढ़ जाता है। 80% गोश्त को गलाने के बाद पूरी रेसिपी धीमी आंच पर बनेगी। धीमी आंच पर इस रेसिपी का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। दही को गोश्त के साथ अच्छी तरह से मिलाने के बाद जाएगा इसके अंदर काजू का पेस्ट, जो कि 50 ग्राम काजू का पेस्ट यहाँ पर लिया गया है। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे।
अब सबसे लास्ट में इसमें इसका टेस्टी खुशबू का मसाला, जो कि आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा, जिसमें जावित्री, छोटी इलायची, थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर है और साथ में साबुत लाल मिर्चें डालेंगे। ताज़ी पिसी हुई इसके अंदर काली मिर्च जाएगी एक चम्मच। ये आपको लास्ट में ही डालना है सारी चीज़ें। आँच यहाँ पर एकदम धीमे कर लीजिएगा।
जिस स्टेप पे जो मसाले डाल के बनाया जा रहा है इसी तरह से बनाएगा तो कि अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आप स्टेप आगे पीछे कर देते तो फिर बिल्कुल भी वो टेस्ट नहीं आने वाला रेसिपी का। तो खुशबू के इसमें एसेंस डाले जा रहे हैं। इसमें केवड़ा वाटर गया एक चम्मच, दो चम्मच जाएगा इसके अंदर गुलाब वाटर और इसके साथ मीठा इतर भी डालेंगे। मीठा इतर से रेसिपी का बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है, जो तीन से चार ड्रॉप आपको इसके अंदर मीठा इतर लेना है। अब हमें यहाँ पर इसको ढक कर के पकाना होगा। हम दस मिनट एकदम धीमी आंच पर इसको पकाएंगे। इससे पहले हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। पानी यहाँ पर आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से ऐड कर सकते हैं, लेकिन इस रेसिपी में बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। थोड़ा इसका जो ग्रेवी होती है वो थिक ही रहती है। फिर भी आप यहाँ पर अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसमें ग्रेवी को बढ़ा सकते हैं। अब पानी डालने के बाद इसको ढक कर के कवर कर देंगे, जिससे कि जो सारे एसेंस है, पानी वगैरह ये अच्छी तरह से गोश्त में मिलजुल जाए और इसका अच्छा सा तार आ सके इसके अंदर। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको ढक कर के पका लिया था और अच्छा सा तार आ चुका है, जैसे कि आप देख रहे हैं। फाइनल टच के लिए इसके अंदर जाएगा तीन से चार चम्मच देसी घी, जो सबसे ऊपर से आपको डालना है। डालकर आपको इसको ढक देना है और ढक करके इसे दो मिनट और पकाएंगे। दो से तीन मिनट के बाद फ्लेम को ऑफ कर दिया था और फाइनली आप ये देखिए फ्रेंड्स, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये फ्रेंड्स फाइनल हमारा mutton jingalala, जो कि बहुत ही मज़ेदार और यूनिक रेसिपी है मटन की। आप अपने घर में इसको एक बार ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स में बताइएगा कि आपकी mutton jingalala कैसे बनी है। इस रेसिपी को सर्व किया जाता है चपाती या धनिया रोटी के साथ, जिसकी रेसिपी मेरे चैनल में पहले से अपलोडेड है, तो आप वहां पे जाकर देखकर अपने घर में आसानी से धनिया रोटी को बना सकते हैं। तो आप दावतों में इस रेसिपी को शामिल कीजिए और बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी है। Thank you so much.